हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बनाएंगे गोभी के पराठे। तो गोभी के पराठे बनाने के लिए हमें मोटी मोटी कटी हुई गोभी चाहिए और उसको हम गर्म पानी में भिगो लेंगे कुछ देर के लिए। तो हम इसको अगर जो चॉपर में करना चाहते हैं तो हमें छोटे छोटे पीस करने हैं और अगर जो हम कद्दूकस से करना चाहते हैं तो हमें बड़े पीस करने हैं। तो हम कद्दूकस से करेंगे। तो कद्दूकस से करने के लिए हमें कद्दूकस चाहिए, एक प्लेट चाहिए। तो हम प्लेट में कद्दूकस को रखेंगे और गोभी को घिसना शुरू करेंगे। तो ये देखिए, हम इस तरीके से गोभी को घिसेंगे। बड़े पीस होने की वजह से हम इसको आराम से घिस पाएंगे। और जोन सा उसका बचा हुआ ऊपर का पीस होगा उसको हम फेंक देंगे। हमें उसको पूरा घिसने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, अगर हम थोड़ा बड़ा पीस रखते हैं तो कद्दूकस जो होता है वो हमारे हाथ पर नहीं लगता, नहीं तो कद्दूकस लगने का डर रहता है। तो इसलिए हमें आराम आराम से ही घिसना चाहिए। तो इस तरीके से हम घिसते हुए सारी गोभी को अच्छे से घिस लेंगे। ये देखिए, हमने सारी गोभी को घिस लिया है। अब हम इसमें मसाले मिक्स करेंगे। हरी मिर्च पिसी हुई एक चम्मच के करीब, बाकी आप स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं जितना आप मटेरियल ले रहे हैं। धनिया पाउडर एक चम्मच, नमक एक चम्मच, अजवाइन। सर्दियों में अजवाइन बहुत अच्छी रहती है और ये शरीर के लिए भी हमारे अच्छी है। और धनिया पाउडर हम इसलिए थोड़ा ज़्यादा डालते हैं, अगर जो इसमें थोड़ा पानी होगा गोभी में तो वो धनिए से हमारे परोठे को गिला नहीं करेगा, तो हम अच्छे से बेल पाएंगे। तो हमने मटेरियल को मिक्स कर लिया है। अब हम पराठा बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, हमने गूंदा हुआ आटा ले लिया है, चकला, बेलन, सूखा आटा सारी चीज़ें ले ली हैं। तवा गैस पर रख दिया है। अब हमने क्या करना है, पहले लोई बनानी है आटे की। तो आटे की लोई बनाकर हम इसको पहले थोड़ा छोटा बेल लेंगे, पूरा नहीं बेलेंगे, थोड़ा छोटा, जिससे कि हम इसमें मटेरियल को फिल कर पाएँ।
ये देखिए, अब हम गोभी के मटेरियल को कम या ज़्यादा, जितना आपकी लोई है उसके अकॉर्डिंग हम इसमें फिल करेंगे। और साइडों के किनारे पकड़ते हुए इस मटेरियल को इसके बीच में अच्छे से कर देंगे और उन किनारों को उसी के बीच में दबा देंगे, ये इस तरीके से। और अब हम प्लेथन लगाकर ये देखिए एक हथेली से जो मटेरियल है उसको साइडों में भी फैला लेंगे। नहीं, अगर जो हम ऐसा नहीं करते तो जो बीच का मटेरियल है वो बीच में ही रह जाता है, साइडों में नहीं आता है। साइडों के किनारे जो हैं हमारे बिना फिलिंग के रह जाते हैं, इसलिए हम हथेली से इस तरीके से इसको फैलाएंगे और हल्के हाथ से बेल लेंगे। ये हमारा बेल चुका है। अब हम इसको तवे पर डालेंगे और इसको आराम आराम से सेकेंगे। गोभी का पराठा है, सेकने में टाइम लगता है क्योंकि गोभी हमारी कच्ची होती है। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें ताकि आप हमारी और वीडियो भी देख सकें। हमारे चैनल पर आप हमारी बुनाई वाली वीडियो भी देख सकते हैं। बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट की मटेरियल की भी वीडियो देख सकते हैं। तो खाना बनाने की भी हमारे चैनल पर बहुत ही आसान तरीके से घर के मसालों से बनाई गई सब्जियां बताई गई हैं, दालें बताई गई हैं, खिचड़ी। तो आप सभी तरह की वीडियो हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो ये देखिए हम किस तरीके से पराठे को सेक रहे हैं। तो ये देखिए हमारा पराठा सिकने लगा है और बस हमारा पराठा तैयार है। तो थैंक यू फ्रेंड्स।